Hello everyone, welcome to NamDev Academy YouTube channel. आज का जो टॉपिक है गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अंदर अपन बात करेंगे पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र या पर्यावरण से संबंधित गाइस जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उनको अपन कवर करने वाले हैं। सौ से ज़्यादा MCQ है गाइस, इसको अपन दो पार्ट के अंदर कवर करने वाले हैं। पहले पार्ट के अंदर अपन अप्रॉक्सीमेट पचास साठ MCQ देखने वाले हैं। गाइस अपन कंप्लीट साइंस को और जीके को टॉपिक वाइज MCQ के साथ में कवर कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा MCQ है, प्ले लिस्ट में जाके देख लीजिएगा, आपको सभी वीडियोज़ मिल जाएंगे गाइज। तो चलो शुरुआत कर लेते हैं गाइज पारिस्थितिकी या Ecology से संबंधित जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उनको। गाइज आगे बढ़ेंगे उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपने अभी तक नहीं किया है तो। गाइज यहाँ पे सबसे पहले अपन दो टर्म्स को समझने वाले हैं अपने क्वेश्चंस को शुरुआत करने से पहले। गाइज दोनों टर्म्स के बीच में अंतर समझ लीजिएगा ताकि आप लोगों के बीच में भी जो एक सस्पेंस है, कंफ्यूजन है, वो दूर हो जाएगा। गाइज यहाँ पे मैं जो दो टर्म्स की बात करने वाला हूँ गाइज आप लोगों को आंसर जरूर देना है, साथ ही साथ में जिस भी क्वेश्चन का आंसर आता है आपको। गाइज एक टर्म्स तो आपकी Ecology हो गई, एक टर्म्स गाइज आपका यहाँ पे Ecosystem हो गया, ठीक है। जैसे कि गाइज यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पहला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन पूछा गया कि पारिस्थितिक पारिस्थितिकी तंत्र की शब्दावली किसने प्रस्तुत की या सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र किसने दिया। सेम ऐसे ही क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे पहले आपका जो Ecology है, सबसे पहले आपका जो Ecology शब्द है वो किसने दिया। तो भाई दोनों के बीच में जो कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगा, क्योंकि Ecology शब्द का भी अलग आंसर है आपका, Ecosystem शब्द किसने दिया उसका भी आपका अलग आंसर है। तो दोनों को आप अच्छे से समझ लीजिएगा। सबसे पहले अपन बात करेंगे Ecology की। गाइस देखिएगा Ecology क्या है, गाइस Ecology किससे मिलकर बना हुआ है अपन इसके बारे में बात कर लेंगे गाइस। सबसे पहले गाइस दो ग्रीक शब्द में लिखने वाला हूँ, यहाँ पे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ग्रीक शब्द भी आपको ध्यान में रखना है। ओकोज, ध्यान दीजिएगा, ओ आई के ओ एस, एक शब्द हो गया ओकोज, दूसरा शब्द हो गया गाइस आपका लोगोज। गाइस इन दोनों शब्द से मिलकर आपके Ecology का निर्माण होता है। गाइस ओकोज का मतलब हो गया घर, ओकोज का मतलब होता है घर या हाउस, घर या हाउस हो गया, या अपन कह सकते हैं उसका रहने का स्थान हो गया। और गाइस लोगोस को कहते हैं अपन स्टडी, ये तो सभी को पता है कि जहाँ पे भी आपका लोगोज लगे इसका मतलब स्टडी। तो गाइस इसका मतलब यहाँ पे क्या मतलब निकल गया, तो गाइस इसका Ecology का मतलब निकलता है गाइस कोई भी घर हो गया और उस घर के अंदर रहने वाले जीवों का जो आपस में रिलेशन होता है वो कहलाता है Ecology. तो गाइस Ecology की डेफिनेशन समझिएगा सबसे पहले, किसी आवास के अंदर रहने वाले जीवों का उस आवास के साथ में जो रिलेशन बनता है। गाइस सपोज कीजिएगा ये तो इसका आवास हो गया और यहाँ पे गाइस कोई जीव है, गाइस इस जीव का इस आवास के साथ में <clears throat> जो रिलेशन बनता है वो रिलेशन कहलाता है आपका Ecology, पारिस्थितिकी। गाइस क्लियर है, समझ में आ गया। अब गाइस अपन दूसरी डेफिनेशन समझते हैं, सब दोबारा से बता देता हूँ। Ecology कहते हैं किसी आवास के अंदर रहने वाले जीवों का उस आवास के साथ में या उस वातावरण के साथ में जो संबंध है वो कहलाता है आपका Ecology. पारिस्थितिकी तंत्र क्या कहलाता है गाइस, पारिस्थितिकी तंत्र कहलाता है आपका जैसे कि कोई स्थान हो गया, उस स्थान में गाइस अलग अलग प्रकार के जीव रह रहे हैं आपके, कोई भी स्थान है उस स्थान के अंदर का अलग अलग प्रकार के जीव रह रहे हैं। तो गाइस इन जीवों का जो आपस में जो रिलेशन है, साथ ही साथ में गाइस इस वातावरण के अंदर जो रिलेशन है <coughs> वो कहलाता है आपका पारिस्थितिकी तंत्र।
किसी भी जीव समुदाय का खुद के साथ में और अन्य जीवों के साथ में तथा पर्यावरण के साथ में, वातावरण के साथ में जो रिलेशन है वो कहलाता है आपका पारिस्थितिकी तंत्र। क्लियर है? दोनों के बीच में डिफरेंस पैदा हो गया, समझ में आ चुका। तो गाइस यहाँ पे आपका <coughs> जो क्वेश्चन है पारिस्थितिकी तंत्र शब्दावली किसने प्रस्तुत की, तो गाइस यहाँ पे आपका आंसर जाने वाला है ऑप्शन नंबर डी के साथ में टेंसले। इकोसिस्टम शब्द किसके द्वारा दिया गया? टेंसले के द्वारा दिया गया। और इकोलॉजी शब्द किसके द्वारा दिया गया? इकोलॉजी जिसको अपन कहते हैं गाइस पारिस्थितिकी। गाइस रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरे क्वेश्चंस देखोगे आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। गाइस इकोलॉजी शब्द है सबसे पहले अठारह सौ अड़सठ के अंदर एक रिटर नामक वैज्ञानिक के द्वारा दिया गया, एक रिटर नामक के द्वारा दिया गया। लेकिन इसको जो कंप्लीटली डिफाइंड किसने किया, तो गाइस क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन आएगा इकोलॉजी शब्द सबसे पहले किसने दिया? अठारह सौ अड़सठ में रिटर ने दिया। इकोलॉजी शब्द को सबसे पहले बहुत ही अच्छे तरीके से किसने परिभाषित किया? तो guys Ernst Haeckel, Ernst Haeckel, Ernst Haeckel ने सबसे पहले इकोलॉजी शब्द को अच्छे से परिभाषित किया। इकोलॉजी की बात हो रही है गाइस, इकोलॉजी शब्द को सबसे पहले जो परिभाषित किया वो किया था अर्नेस्ट हैकल ने। और इकोसिस्टम शब्द किसने दिया? टेंसले ने। क्लियर है दोनों के बीच का जो डिफरेंस है। पारिस्थितिकी निम्न में से किसके बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है? इकोलॉजी की बात हो रही है यहाँ पे, इकोलॉजी शब्द है, बता दीजिएगा किनके बीच संबंधों का अध्ययन है। ऑप्शन यहाँ पे आपका है जीव, वातावरण, मनुष्य, वन, मिट्टी, जल, पति और पत्नी। आंसर जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक के साथ में। कोई भी आपका एनवायरनमेंट है, उस एनवायरनमेंट के अंदर गाइस जो भी आपके जीव रह रहे हैं, इन जीवों का गाइस इस एनवायरनमेंट के साथ में जो भी रिलेशन है वो कहलाता है आपका पारिस्थितिकी, इकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस आपसे पूछा जा रहा है पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कौन कौन से हैं? दो घटक बता दीजिएगा पारिस्थितिकी तंत्र के। इकोसिस्टम के पूछे जा रहे हैं आपसे, ध्यान रखिएगा इकोसिस्टम के दो घटक कौन कौन से हैं। चार ऑप्शन आपके सामने गाइस, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में जैविक घटक और अजैविक घटक। पहला आपका बायोटिक है, ओके, और दूसरा गाइस आपका है बायोटिक हो गया, और दूसरे को अपन जो अजैविक बोलते हैं इसको बोलते हैं एबायोटिक। क्लियर है, पहला आपका बायोटिक है, दूसरा आपका एबायोटिक है। गाइस इनका भी मैं अलग अलग टाइप बता देता हूँ आपको। गाइस आपकी जो बायोटिक है, जैविक है, इसके अलग अलग टाइप्स हैं। गाइस बायोटिक के कौन कौन से टाइप्स हैं रट लीजिएगा अच्छे से। पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक है, पहला आपका जैविक, दूसरा आपका अजैविक। जैविक को इंग्लिश में बोलते हैं बायोटिक। बायोटिक के अंदर कौन कौन से फैक्टर्स आते हैं गाइस? एक तो आपका आपका प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर के अंदर गाइस आप बोलते हो उत्पादक। दूसरा इसके अंदर आता है गाइस कंज्यूमर्स आता है, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर्स आता है, और तीसरा गाइज इसके अंदर क्या आता है, तीसरा नहीं होता, ये दो ही होते हैं, एक तो प्रोड्यूसर होते हैं, एक आपके कंज्यूमर्स होते हैं। प्रोड्यूसर हो गया और कंज्यूमर्स के बाद में आ जाता है आपका प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर, तृतीय कंज्यूमर और लास्ट में आ जाता है आपका डिकम्पोजर। इसी प्रकार से जो अजैविक घटक है, अजैविक घटक है, इनके अंदर क्या क्या आ जाता है आपके, जैसे कि लाइट हो गया, प्रकाश हो गया, टेम्परेचर हो गया, ठीक है, एनवायरनमेंट हो गया, हवा हो गया, ये सब कुछ आ जाता है अजैविक घटक के अंदर। तो पारिस्थितिक तंत्र के आपके दो घटक हो गए, जैविक और अजैविक। कौन सा परितंत्र का अजैविक घटक है? अजैविक घटक या एबायोटिक घटक कौन सा है? एबायोटिक कंपोनेंट कौन सा है गाइस दिए गए ऑप्शन में से? ऑप्शन आपका यहाँ पे जीवाणु, क्लोरेला, जल या मानव। गाइस अजैविक घटक होते हैं, जैसे कि यहाँ पे आंसर बन जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ में। गाइस देखिएगा जैविक घटक मैंने आपको बता दिया है। जैविक घटक हो गए गाइस आपके प्रोड्यूसर हो गए और कंज्यूमर हो गए। कंज्यूमर आपका प्राइमरी कंज्यूमर हो गया, सेकेंडरी कंज्यूमर हो गया, टेरिटरी कंज्यूमर हो गया। तो ये तो है आपके जैविक घटक यानी बायोटिक घटक, क्लियर है। और एबायोटिक कौन कौन से हो गए? एबायोटिक में यहाँ पे लिख देता हूँ। एक हो गया गाइस आपका अकार्बनिक तत्व है। अजैविक घटक तीन प्रकार के होते हैं, अकार्बनिक तत्व है, दूसरा हो गया गाइस आपका कार्बनिक तत्व है, तीसरा हो गया गाइस यहाँ पे जलवायु। क्लियर है गाइस? जलवायु के अंदर आपका प्रकाश, टेम्परेचर, वर्षा, पानी, ये सब कुछ आ जाएंगे। क्लियर है? तो गाइस यहाँ पे आपका राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक प्रकार का आपका अजैविक घटक है। गाइस अकार्बनिक का मतलब हो गया जैसे कि ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया। कार्बनिक का मतलब हो गया जैसे कि प्रोटीन हो गया, वसा हो गई, कार्बोहाइड्रेट हो गया, नमी हो गई, ये सब, और जलवायु है ही आपकी। क्लियर है? धीरे धीरे समझ में आ जाएंगे, दो बार देख लीजिएगा गाइस वीडियो को। किसी भी परिस किसी भी परितंत्र में उत्पादकों का कार्य क्या होता है? उत्पादक किसको बोलते हैं? प्रोड्यूसर को। प्रोड्यूसर्स का कार्य क्या होता है? ऑप्शन यहाँ पे है कार्बनिक यौगिकों का अकार्बनिक यौगिकों में बदलना, सौर ऊर्जा को पकड़ना और इसे रासायनिक में बदलना, रासायनिक को काम में लाना, ऊर्जा को मुक्त करना। प्रोड्यूसर या जो उत्पादक है उनका कार्य क्या है? गाइस आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में, सौर ऊर्जा को पकड़ना और उसे रासायनिक ऊर्जा में बदलना। ये सिंपल सी बात करें तो गाइस जो आपकी प्रकाश संश्लेषण होती है, आपका जो फोटोसिंथेसिस होता है वो किसका एग्जाम्पल है? फोटोसिंथेसिस किसके अंदर होती है? पौधों के अंदर होती है, और पौधे गाइस अपना भोजन खुद बनाते हैं, यानी गाइस वो हो गए आपके प्रोड्यूसर। ऑप्शन नंबर बी, उत्पादकों का कार्य क्या है? प्रकाश ऊर्जा को सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलना। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन का जब कि जो पारिस्थितिकी तंत्र है, या जो परितंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र या Ecosystem है, इसके अंदर ऊर्जा का जो प्राइमरी या मुख्य सोर्स कौन होता है? ऊर्जा का पूछा गया गाइस, ऊर्जा का प्राइमरी सोर्स क्या कहलाता है?
चारों ऑप्शन देख लीजिएगा, आंसर दे दीजिएगा। सूर्य का प्रकाश, पौधों में संचित शर्करा, किण्वनन, फर्मेंटेशन में मुक्त उष्मा, श्वसन के दौरान मुक्त उष्मा। प्राथमिक या मुख्य सोर्स क्या है? तो गाइस आंसर बनेगा सूर्य का प्रकाश। इसको कौन काम मिलेंगे? उसको आपके प्रोड्यूसर काम मिलेंगे। सन एनर्जी को किस में कन्वर्ट करेंगे? ये ये करेंगे आपके केमिकल एनर्जी में। प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्जन होता है आपके प्रोड्यूसर के द्वारा। आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक के साथ में सूर्य का प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, वायु और जल की क्रिया द्वारा भूमि का कटाव क्या कहलाता है? आज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, नहीं किया है तो आपने अभी तक, और काफ़ी सारे वीडियोस अपन बना चुके हैं टॉपिक वाइज MCQ, ज़्यादा से ज़्यादा MCQ प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा गाइज, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। वायु और जल की क्रिया द्वारा भूमि का कटाव क्या कहलाता है? तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर एक के साथ में अपरदन। सही जवाब बनेगा गाइज यहाँ पे अपरदन। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज आपका है कि जो बाढ़ को रोका जा सकता है, बाढ़ को अपन किसकी सहायता से रोक सकते हैं गाइज? ऑप्शन यहाँ पे आपका स्थल को ढालदार बनाना, जल आवरण को हटाकर, वनों को कटाकर, या नदियों पर बांध बनाकर व वृक्षारोपण करके बाढ़ को रोका जा सकता है। सही जवाब दीजिएगा गाइज, क्या आंसर बनेगा यहाँ पे? आंसर जाएगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ में डैम बनाकर और वृक्षारोपण करके। अपन बांध बना लीजिए, जितने भी अपने रिवर्स है, रिवर्स के ऊपर डैम बनाकर और ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण करके। गाइस बाढ़ के लिए किस प्रकार के वृक्ष ज़्यादा काम में लिए जाते हैं? स्पेशली आपके जो झाड़ीदार होते हैं, जो नीचे नीचे ज़्यादा फैले हुए होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके जो मैंग्रोव वन है, मैंग्रोव वन है गाइस, वो बिल्कुल इस तरीके से होता है, काफ़ी सारी जगह में फैले हुए होते हैं, ठीक है। एक तो होता है पेड़ होता है, पेड़ में सिंपल तना होता है, और झाड़ियों में क्या होता है गाइस, इस तरीके से वो फैली हुई होती है, जैसे कि मैंग्रोव हो गई। ओके, तो इनका यूज करके गाइस अपन बाढ़ को रोक सकते हैं। करेक्ट आंसर बनेगा नदियों पर बांध बनाकर और वृक्षारोपण करके। देखिएगा ये एग्जाम्पल आ चुका है गाइस आप लोगों के सामने, मैंग्रोव वनस्पति मुख्य घटक है। तो गाइस ये किसका घटक है? चारों ऑप्शन आपके सामने गाइस। मैंग्रोव वनस्पति किसका घटक है? गाइस आंसर बने होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक के साथ में राइजोफोरा। राइजोफोरा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, ध्यान रखिएगा। और गाइस मैंग्रोव आपका किस तरीके से होता है, मैंने आपको बताया कि इस तरीके से फैले हुए होते हैं, ठीक है। मतलब इनका ये जो काफ़ी जगह से फैला हुआ था तो बाढ़ के पानी को आसानी से रोक सकते हैं। आंसर बनेगा राइजोफोरा। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस आपका जो न्यूनीकृत पत्तियां और धसे हुए जो रंध्र है, यानी जिसके अंदर कम से कम पत्तियां होती है, छोटी छोटी पत्तियां होती है और जिनके अंदर धसा हुआ रंध्र होता है, स्टोमेटा होता है, किसके प्रमुख लक्षण है? गाइस अगर पत्तियां ही इनके अंदर से धसी हुई है, ठीक है, और गाइस इनके रंध्र स्टोमेटा है, स्टोमेटा रंध्र आपके पत्तियों पे होते हैं। जब आपकी पत्तियां ही बहुत ही छोटी छोटी है तो उनके अंदर आपके जो रंध्र होंगे, स्टोमेटा होंगे, वो अंदर से धस जाएंगे। ये किसके प्रमुख लक्षण है? चारों ऑप्शन आपके सामने गाइस।
गाइस आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी के साथ में यहाँ पे शुष्कोद्भिद। देखिएगा शुष्कोद्भिद आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा। गाइस देखिएगा अगर अपन इसकी बात करें यहाँ पे गाइस एक चीज समझिएगा, एक E Warming, W A R M I N G, ये नाम ध्यान में रखना आपको, W A R M I N G. Guys E मार वार्मिंग नामक वैज्ञानिक है जो भी है, इन्होंने गाइज पारिस्थितिकी आपका जो Ecology है उसको पांच भागों में विभाजित किया था। पांच भाग कौन कौन से हो गए गाइज? एक तो हो गया आपका जलोद्भिद, क्लियर है गाइज, जिसको अपन हाइड्रोफाइटस कहते हैं। एक तो हो गया गाइज आपका जलोद्भिद हाइड्रोफाइटस। ई वार्मिंग ने आपका जो Ecology सिस्टम है उसको पांच भागों में डिवाइड किया था। पहला हो गया आपका जलोद्भिद, दूसरा हो गया गाइज इसमें समोद्भिद, समोद्भिद को इंग्लिश में बोला जाता है मेजोफाइटस, मेजोफाइटस। गाइस तीसरा इसके अंदर होता है मरुद्भिद, मरुद्भिद हो गया जिसको अपन जेरोफाइटस भी बोल सकते हैं, मरुद्भिद या शुष्कोद्भिद या जेरोफाइटस एक ही बात है, ठीक है। हाइड्रोफाइटस, मेजोफाइटस, जेरोफाइटस, जेरोफाइटस यानी शुष्कोद्भिद या गाइस अपन इसको मरुद्भिद भी बोल सकते हैं। ओके गाइस, गाइस चौथा टाइप और था उसने, चौथा टाइप क्या था? मिट्टी के अंदर भौतिक शुष्कता वाले पौधे और मिट्टी के अंदर क्रियात्मक शुष्कता वाले पौधे। एक तो होता है फिजियोलॉजिकल ड्राई, फिजियोलॉजिकल ड्राई यानी भौतिक शुष्कता वाले पौधे, एक होता है आपका फंक्शनली ड्राई। गाइस इस तरीके से चार भागों में बांटा था, तो आपको मोस्टली ये तीन ध्यान में रखना है, हाइड्रोफाइटस, मेजोफाइटस, जेरोफाइटस, और बाद में होता है फिजिकली ड्राई प्लांट्स और फंक्शनली ड्राई प्लांट्स। अब यहाँ पे आपका राइट आंसर जाने वाला है ऑप्शन नंबर डी के साथ में शुष्कोद्भिद या कहे तो जेरोफाइटस, जिनके अंदर पत्तियां बहुत ही छोटी होती है और अंदर अंदर धसे हुए होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आपका है कि यदि संसार के सभी पौधे मर जाए, संसार के जितने भी पौधे मर जाए तो किसकी कमी के कारण सभी जंतु मर जाएंगे? गाइस यदि आपके पौधे ही मर गए तो गाइस जंतु मर जाएंगे, किसकी वजह से? ऑक्सीजन, लकड़ी, ठंडी जल या भोजन। गाइस आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक के साथ में, यदि पेड़ पौधे ही मर गए तो गाइस ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो आपके जंतु भी मर जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए। गाइस मिर्मिकोफिली एक लाभदायक सहयोजन होता है जो कुछ पुष्पी पादपों का, क्या आंसर बनेगा यहाँ पे? मिर्मिकोफिली, मिर्मिकोफिली क्या होता है जी? एक प्रकार का आपका लाभदायक सहयोजन होता है तो कुछ पुष्पी पादपों का, क्या कहेगा ये? गाइस आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, चींटियों के बीच। क्या आंसर होता है यहाँ पे? ऑप्शन नंबर बी, चींटियों के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन का आपका यहाँ पे है, मिट्टी का सबसे बड़ा परितंत्र कौन सा है?
मिट्टी का सबसे बड़ा परितंत्र कौन सा है? अधिक चराई करना, पेड़ पौधों का उन्मूलन, पेड़ पौधों को लगाना, पक्षी संख्या में वृद्धि करना। मिट्टी का मृदा का सबसे बड़ा परितंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र या पारिस Ecosystem कौन सा है? तो गाइस आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी के साथ में वन रोपण करना, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना, option number C. Next question का आपका है, सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? पेड़ पौधे हैं आपके, जो भी पेड़ पौधे हैं वो आपकी सोलर एनर्जी होती है, उसको कन्वर्ट करते हैं केमिकल एनर्जी में। तो ये सोल सोलर एनर्जी कहाँ से मिलती है आपका? सूर्य से मिलती है, option number C. Guys hydrophytes किसे कहते हैं बताइएगा? जानवर, जलीय पौधा, पौधे रोग, जड़ रहित पौधे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस सभी के सभी। हाइड्रोफाइटस है, इसको हिंदी में बोला जाता है जलोद्भिद, हिंदी में बोला जाता है इसको गाइस जलोद्भिद। तो गाइस आंसर बनेगा एक जलीय पौधे को, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में जलीय पौधे को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निम्न में से कौन सा पौधा आपका मरुद्भिद है? मरुद्भिद का मतलब हो गया जेरोफाइटस, जेरोफाइटस। ओके गाइस, इसके अंदर क्या होता है, पत्तियां बहुत ही छोटी होती हैं, रंध्र अंदर धसे होते हैं। ऑप्शन यहाँ पे सरसों, अमरबेल, करील या नीम है। देखिए ऑप्शन में से गाइस कौन सा आपका मरुद्भिद है? जेरोफाइटस है। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी के साथ में करील। करील आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा option number C. Next question guys आपका जो हाइड्रोपोनिक्स है उसका संबंध किससे है? हाइड्रोपोनिक्स क्या आंसर बनने वाला है यहाँ पे? हाइड्रो आ गया, हाइड्रो का मतलब जल की बात हो रही है। मिट्टी के बिना पौधों की वृद्धि, पानी के बिना पौधों की वृद्धि, आवाज का पानी के साथ संबंध, पानी के टेक्नोलॉजी का संरक्षण। हाइड्रोपोनिक का संबंध किससे है? गाइस आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए के साथ में मिट्टी के बिना पौधों की वृद्धि से। सही जवाब बनेगा option number A. Next question का आपका है कि जो सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन है? सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन है गाइस? आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी के साथ में हरे पौधे, क्योंकि सोलर एनर्जी का सबसे ज़्यादा यूटिलाइजेशन कौन करता है? आपके पेड़ पौधे करते हैं, क्योंकि सोलर एनर्जी का यूज करके गाइस वो आगे की प्रोसेस करते हैं अपनी और केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं ताकि उसका आगे से यूज किया जा सके। आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस आपका मैंग्रोव की खेती के लिए कौन सा क्षेत्र आपका प्रसिद्ध है? बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है गाइस, ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैंग्रोव की खेती के लिए कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है? ऑप्शन यहाँ पे आपका कलिम्पोंग का लावा जंगल, ओडिशा का दंडकारण्य जंगल, दक्षिणी 24 परगना का सजने खाली जंगल, उत्तराखंड का Jim Corbett national park. Mangrove की खेती के लिए कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी के साथ में दक्षिणी 24 परगना का सजने खाली जंगल। और गाइस अपन बात करें कि वेस्ट बंगाल के अंदर गाइस आपका जो सुंदरवन है वो भी मैंग्रोव के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। यहाँ पे आपका राइट आंसर जाने वाला है ऑप्शन नंबर सी के साथ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन का आपका निम्न में से कौन सा कार्य पर्यावरणीय दृष्टि से बिल्कुल उपयुक्त है? पर्यावरणीय दृष्टि से बिल्कुल उपयुक्त कौन सा गाइज? कार्बनिक कृषि, स्थानांतरित, उच्च पैदावार वाली किस्मों का उत्पादन, कांच के घरों में उगने वाले पौधे। गाइज आंसर देते रहो, साथ साथ में वीडियो को शेयर कर दिया करो अपने साथ वालों को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठा सके। इतने MCQ अपन यहाँ करते हैं, कहीं पे भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे। अपना टारगेट यही है, ज़्यादा से ज़्यादा MCQ कवर करना, कंप्लीट सिलेबस को अपने को कवर करना, चाहे जीके हो चाहे आपकी साइंस हो। तो गाइज कौन सा कार्य आपका पर्यावरणीय दृष्टि से उपयुक्त है? आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक के साथ में कार्बनिक कृषि। कार्बनिक का मतलब हो गया, कार्बनिक में कौन से आते हैं गाइज आपके, जितने भी आपके कार्बनिक है इसका मतलब गाइज आपका प्रोटीन हो गया, आपकी गाइज फैट वसा हो गई, या आपका गाइज कार्बोहाइड्रेट हो गया। प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट ये सब किस में आते हैं? कार्बनिक में। प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, ह्यूमस ये सब आते हैं कार्बनिक में। अकार्बनिक में क्या आता है? अकार्बनिक में जैसे कि ऑक्सीजन हो गई, नाइट्रोजन हो गई, हाइड्रोजन हो गई, ये सब आते हैं गाइज आपके अकार्बनिक में। ठीक है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन ये सब आते हैं अकार्बनिक तत्व हैं। कार्बनिक तत्व हो गए आपके प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट ये सब। तो पर्यावरणीय दृष्टि से सबसे उपयुक्त कौन सा है? आंसर बनेगा आपका कार्बनिक कृषि, ऑप्शन नंबर ए। रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधों को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने है, हाइड्रो, मेजो, जेरो या इपीफाइटस। क्या आंसर बनने वाला गाइस यहाँ पे? गाइस आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी के साथ में जेरोफाइटस, जे एक्स सी आर ओ, जेरोफाइटस कहलाते हैं आपको। जेरोफाइटस का मतलब हो गया रेगिस्तान के अंदर उगने वाले पौधे। मरोदभिद मेजोफाइटस को हिंदी में बोला जाता है समोद्भिद, इसको हिंदी में बोला जाता है समोद्भिद। हाइड्रो को हिंदी में बोला जाता है जलोदभिद। ओके गाइज एक और होता है आपका एरिमोफाइटस, ये ई पी आर है गाइज। एक और होता है एरिमो, एरिमोफाइटस। एरिमोफाइटस का मतलब होता है स्टेपी में उगने वाले पौधे। रेगिस्तान या स्टेपी में उगने वाले पौधों को एरिमोफाइटस भी बोला जाता है। ओके, और चट्टानों पर उगने वाले पौधों को कहा जाता है लिथोफाइटस। एग्जाम में पूछा जाता है चट्टानों में उगने वाले पौधों को क्या कहा जाता है? लिथो। ठीक है, ये सभी आपको ध्यान में रखना है, लिथोफाइटस चट्टानों में उगने वाले पौधे हैं। निम्न में से कौन सा सबसे अधिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कौन सा सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है? सबसे स्टेबल कौन सा है गाइस? सबसे स्टेबल कौन सा है, सबसे स्थिर कौन सा है? आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक के साथ में महासागर। ध्यान रखिएगा गाइस, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? महासागर। गाइस पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? आंसर दीजिएगा, पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ पे हुआ था?
शिकागो, एडिलेड, लंदन या रियो डी जेनेरो। पृथ्वी शिखर सम्मेलन होता है गाइस आपका Rio de Janeiro, option number D. पृथ्वी शिखर सम्मेलन रियो डी जेनेरो। भारत के अंदर भारत के अंदर वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है? गाइस क्वेश्चन पूछा गया आपसे, वन अनुसंधान संस्थान फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, क्या आंसर बनेगा यहाँ पे? वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है गाइस? आंसर बनेगा Dehradun, option number C Dehradun. Guys question एक और आ सकता है, पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ पे स्थित है? तो पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र आपका बेंगलुरु में स्थित है। पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र आपका बेंगलुरु में स्थित है। वन अनुसंधान संस्थान गाइस आपका देहरादून में। गाइस एक मिलती जुलती संस्था और है आपकी नागपुर के अंदर है, थोड़ा उसका भी बताना, नाम बताना किसी को पता है तो। नागपुर के अंदर किसका हेडक्वार्टर है? आरएसएस का तो है ही है, लेकिन कुछ इनसे संबंधित है गाइस, पेड़ पौधों से संबंधित है कुछ नागपुर के अंदर एक। तो गाइस वन अनुसंधान संस्थान आपका देहरादून में, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र आपका बेंगलुरु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, कौन सा कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है? गाइस पारिस्थितिकी तंत्र को भी दो प्रकार से बांटा गया है, एक आपका प्राकृतिक होता है, एक आपका कृत्रिम होता है। पारिस्थितिकी तंत्र है दो प्रकार का होता है, एक आपका नेचुरल होता है, एक आपका होता है आर्टिफिशियल। ठीक है, यानी प्राकृतिक हो गया, एक आपका कृत्रिम हो गया। गाइस क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, धान का खेत है। ठीक है, तो गाइस एक बार मैं सबके एग्जाम्पल बता देता हूँ आपको। गाइस आपको जो प्राकृतिक है यानी जो नेचुरल है, नेचुरल के जो एग्जाम्पल गाइस आपका वन हो गया, जैसे कि वन हो गया, घास का मैदान हो गया, झील हो गई, या मरुस्थल हो गया, या गाइस तालाब हो गया, या टुंड्रा। एक नाम और ध्यान में रखना आपको, टुंड्रा। टुंड्रा किसका एग्जाम्पल है? प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का। आर्टिफिशियल में कौन कौन से आ गए? आर्टिफिशियल में जैसे धान का खेत हो गया आपका, आर्टिफिशियल में गाइस आपका धान का खेत हो गया, साथ साथ में गाइस आपने कोई भी फसल लगा रखी है आपने, या कोई भी पार्क लगा रखा है, यानी आपने खुद ने कर रखा है, वो सब आता है, या कोई आपने बगीचा लगा रखा है, वो सब आते हैं गाइस आपका इसके अंदर। तो गाइस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से प्राकृतिक का एग्जाम्पल ध्यान में रखना, टुंड्रा। नाम नहीं सुना बट एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। टुंड्रा है वो आपका किस प्रकार का पारिस्थितिकी तंत्र है? तो गाइस आंसर देना आपको, टुंड्रा है वो एक प्रकार का आपका प्राकृतिक है, नेचुरल है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस आपका यहाँ पे है, रेड डाटा बुक उन जातियों के बारे में जानकारी देती है जो, रेड डाटा बुक किसके बारे में जानकारी देती है गाइस? क्या आंसर बनेगा यहाँ पे? गाइस आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में, जो संकटापन है यानी जो खत्म होने वाली है, जिनके ऊपर संकट आ चुका है, option number B. Next question, Bharat में जो पारिस्थितिकी असंतुलन है, पारिस्थितिकी असंतुलन का निम्न में से कौन सा एक प्रमुख कारण है?
पारिस्थितिकी असंतुलन का कौन सा प्रमुख कारण है गाइज? पेड़ पौधों का उखड़ना, मरुस्थल, बाढ़ और अकाल, वर्षा की परिवर्तनता। किसके अंदर पूछा गया आपसे? इंडिया के अंदर। इंडिया के अंदर जो पारिस्थितिकी असंतुलन है उसका मेन कारण क्या है? पेड़ पौधों का उन्मूलन। ऑप्शन नंबर ए वन उन्मूलन। पारिस्थितिकी असंतुलन का मुख्य कारण है वन उन्मूलन। भारत के अंदर बात हो रही है गाइस। किसे वैश्विक विरासत का वन माना जाता है? वैश्विक विरासत का वन किसे माना जाता है? ऑप्शन उड़ीसा का नंदनकानन, आसाम का काजीरंगा, पश्चिमी बंगाल का सुंदरबन या पश्चिमी बंगाल का भारतीय वनस्पति उद्यान। वैश्विक विरासत का वन किसे माना जाता है? आंसर बनेगा पश्चिमी बंगाल का सुंदरबन। और यहीं पे कहते हैं आपकी सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती है, सबसे ज़्यादा यहीं पे मैंग्रोव पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पे पाई जाती है? मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी कहाँ पे पाई जाती है? दो प्रकार के क्वेश्चन का दोनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन है। एक तो सबसे स्थायी पारिस्थितिकी एग्जाम्पल बनेगा आपका महासागर है। एक तो क्वेश्चन ये बार बार पूछा जाता है, सबसे स्थायी पारिस्थितिकी आपका महासागर है। एक क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी कहाँ पाई जाती है? आंसर बनेगा यहाँ पे उष्णकटिबंधीय वनों में। तो ये दो क्वेश्चन है गाइस बार बार पूछे जाने वाले हैं। स्थायी महासागर हो जाएगा, सर्वाधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय वनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तत्वों का जो रिसाइकल बनता है उसको क्या कहा जाता है? रासायनिक चक्कर, जैव भू रासायनिक चक्कर, भूवैज्ञानिक चक्कर या भू रासायनिक चक्कर। तत्वों का चक्रण क्या कहलाता है? आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी के साथ में जैव भू रासायनिक चक्कर। ऑप्शन नंबर बी जैव भू रासायनिक चक्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन का आपका जो इको मार्क है, इको मार्क जो लगाया जाता है, एक ग्रीन सा सिंबल लगाया जाता है, इको मार्क उन भारतीय प्रोडक्ट्स को दिया जाता है जो गाइस इको मार्क कौन से प्रोडक्ट्स को दिया जाता है जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली है? आंसर बनेगा जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो, जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली प्रोडक्ट्स है उनके ऊपर इको मार्क लगाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है। गाइस जो ओजोन इतनी सांद्रता का पर गंभीर फुफ्फुसीय रोग उत्पन्न करके मानव स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। ओजोन है वो कहाँ तक पहुंचे एक गंभीर रोग उत्पन्न कर सकता है, ये गाइस फुफ्फुसीय रोग होता है और मानव स्वास्थ्य को प्रभावित करेगा। कितने पीपीएम तक पहुंचने पे? आंसर बनेगा 9.0 पीपीएम। पीपीएम का मतलब होता है parts per particle per million, particle per million. यदि ओजोन का जो डेंसिटी है, सांद्रता है, वो यदि 9 पीपीएम पहुंच जाए तो गाइस रोग होने की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस आपका है कि किस कार्य से पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है? गाइस बता दीजिएगा पारिस्थितिकी संतुलन किस कार्य से बिगड़ेगा?
गाइस आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए के साथ में लकड़ी काटने से, लकड़ी काटने से या पेड़ पौधे उखाड़ने से, वन उन्मूलन, ठीक है, वन उन्मूलन बोल सकते हो या लकड़ी काटने से। ऑप्शन नंबर ए, पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ेगा। जब पादप विविधता को जब पादप विविधता को प्राकृतिक आवास में संसारित किया जाता है तो इस संरक्षण को क्या कहते हैं? प्लांट डाइवर्सिटी है उसको गाइस आप नेचुरल आवास के अंदर रखते हो तो ये संरक्षण क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका शव स्थान है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर बनेगा, शव स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आपका जो चरण आहार श्रृंखला के आधार तल में जीव होते हैं, गाइस आहार श्रृंखला की जो आधार होता है उसमें कौन से जीव होते हैं? ऑप्शन यहाँ पे आपके प्रोड्यूसर है, शाकाहारी है, मांसाहारी है, अपघटक है। गाइस आंसर बनेगा यहाँ पे नीचे नीचे होते हैं, नीचे नीचे आपके प्रोड्यूसर होते हैं, प्रोड्यूसर को अपन बोलते हैं उत्पादक। ये कह रहा है कि बेस में कौन सा होता है, प्रोड्यूसर हो गया, फिर आपके प्राइमरी कंज्यूमर हो गए, फिर आपके सेकेंडरी कंज्यूमर हो गए, फिर आपके टेरिटरी कंज्यूमर हो गए, फिर आपके गाइस ये हो जाते हैं आपके अपघटक, ऊपर ऊपर आपके अपघटक आ जाते हैं, ठीक है। तो ये पूछा गया आधार तल में कौन होता है, आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए के साथ में प्रोड्यूसर उत्पादक। मैंग्रोव वनों पर वैश्विक तापमान का क्या प्रभाव होगा? मैंग्रोव वनों पर वैश्विक टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ेगा गाइस? गाइस आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में मैंग्रोव के विशाल क्षेत्र आपके जलमग्न हो जाएंगे। गाइस यदि आपका वैश्विक तापमान को बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग, काफ़ी ज़्यादा शुद्ध हो गई इसलिए समझ नहीं आया होगा आपको, ग्लोबल वार्मिंग की बात हो रही है। गाइस यदि ग्लोबल वार्मिंग होती है, ग्लोबल वार्मिंग क्यों होती है? ग्रीन हाउस गैसेज की वजह से होती है। ग्रीन हाउस गैसेज की वजह से ग्लोबल वार्मिंग होती है। इसकी वजह से गाइस आपकी बर्फ पिघलेगी, जब भी पर्वतों की बर्फ पिघलेगी हिमालय जैसे, और बर्फ पिघलेगी तो गाइस पूरा पानी समुद्र में आएगा, तो जो भी मैंग्रोव है वो आपके जलमग्न हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आपका कि जो धारणीय विकास जिनके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है, धारणीय विकास जिनके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है, आंसर बनेगा प्राकृतिक संसाधन। नेक्स्ट क्वेश्चन का जब एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारण करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहा जाता है? जीवन को पूर्ण रूप से धारण करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहा जाता है गाइस? गाइस आंसर बनेगा यहाँ पे पारिस्थितिकी पदछाप। गाइस ये टर्म्स इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है। पारिस्थितिकी पदछाप दोबारा पढ़ लीजिएगा क्वेश्चन को। मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारण करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहा जाता है? न्यूनतम भूमि को कहा जाता है पारिस्थितिकी पदछाप। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इसको। और जो जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बनते गाइस मैं उन पर टिक लगा दूंगा, आपको बता दूंगा, तो उन क्वेश्चन को थोड़ा अच्छे से देख लीजिएगा। आप निम्न पदार्थों में से ओजोन रिक्तिकारक है।
ऑप्शन यहाँ पे आपके क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलोन्स, कार्बन टेट्राफ्लोराइड। ओजोन रिक्तिकारक कौन है? गाइस आंसर बनेगा सभी के सभी। ओजोन को कौन प्रभावित करता है, ओजोन को कौन खाली करता है, ओजोन लेयर को कौन नष्ट करता है? सभी के सभी आपके हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गए, हेलोन्स, हेलोन्स का मतलब हेलोजन ग्रुप से मिलकर बने हुए जो भी कंपाउंड है वो हेलोन्स कहलाते हैं, और कार्बन टेट्राफ्लोराइड। गाइस चालीस क्वेश्चन हो गए, बाकी क्वेश्चन गाइस इसके पार्ट टू के अंदर लेके आएंगे। गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पार्ट टू भी जल्दी ही आने वाला गाइस। अपना इसी तरीके से प्यार दर्शाते रहेगा, वीडियोज़ पे शेयर करते रहा करो दोस्तों के साथ में, ताकि मैं भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा MCQ करवा सकूँ, एग्जाम से पहले पहले कंप्लीट अपन टॉपिक कवर कर सके गाइज। धन्यवाद, थैंक यू, बाय। आज वाला जो टॉपिक है गाइज मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको दो बार देखने की कोशिश कीजिएगा। इसका जो पार्ट टू आएगा वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये पारिस्थितिकी हो गया, प्रदूषण हो गया, इनसे संबंधित काफ़ी सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलो गाइज धन्यवाद, thank you, bye. Part two जल्दी ही आने वाला है। Thank you.